इस वीडियो को युनाटेट इस्टेट में रहने वाले एक कपल दोरा रिकोर्ड किया गया है जिसमें वे रात के टाइम कहीं जा रहे होते हैं कि अचानक उनका सामना एक असली मूर्थ मैंसे हो जाता है जिसकी वीडियो उन्होंने अपने सोसल मीडिया अकाउंट पे भी प्रोर किया था अगर आप इस वीडियो में ध्यान दे तो आप यहाँ पर किसी बड़े पच्छी जैसे किरीचर को उड़ता हुआ देख सकते हैं जो दिखने में काफी बड़ा दिखा देता है हाला कि रात का टाइम होनी की बज़े से यह किरीचर साब दोर पे तो नहीं दिखाए देता लेकिन इस वीडियो को रिकोड करें यह कपल दावा करते हैं कि यह एक असली मोथ मैन है फिलाल साथ ही मैं आप सभी को बताता चलू कि मोथ मैन एक ऐसा जी होता है जो कुछ-कुछ हम इनसान हो जैसा और कुछ पच्छी जैसा होता है कैर वीडियो तो इसे एक असली मोथ मैन होने का दावा कर दिया है आप सभी को क्या लगता है हम इक कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा तो चलिए बढ़ते हैं अपनी दूसरे वीडियो की ओर इस वीडियो को किसी टिक टोक अकाउंट पर अपलोड किया गया था जिसमें वीडियो के उनर बताते हैं कि उन्हें अपने दोस्त के साथ रात के टाइम जंगल में कैम्पिंग के दोरान एक बहुत डराउना और रहसमी क्रीचर दिखाय देता है जिसके ही वह वीडियो भी रिकोड कर लेते हैं अब वीडियो में इस चटान पर किसी बेक्ति को चड़ा हुआ देख सकते हैं जो किसी से डर कर पानी में कुछ जाता है लेकिन इसके बाद इस चटान पर दो लाला रंग की चमकती हुई आँखे दिखाय देती हैं जिसे आप वीडियो में साब दोर प फिलाल वीडियो के उनर खुद ने जानते कि यह कौन सा क्रीचर है लेकिन अनुमानता हुआ बताते कि वह दिखने में किसी बड़ी पच्छी जैसा दिखाय दे रहा था अलाकि वह कोई नॉर्मल पच्छी तो नहीं था लेकिन वह दिखने में काफी डरा हुना था कैर वीडियो को देखने के बाद कुछ लोगी से भी मौत मैं होने का दावा कता है फिलाल आप सबी को क्या लगता है हमें कमेंट में ज़रू बताएगा कैर चलिए बढ़ते हैं अपनी तीसरी वीडियो के ओर कनाडा में रिकोर्ड की गई इस वीडियो में एक असली हिम्मानों को देखे जाने का दावा किया जा रहा है जिसे ही वहाँ पर गए कुछ दोस्तों दोरा देखा गया आप यहाँ पर सफिद रंग के किसी बड़े की रीचर को भागता हुआ देख सकते हैं जो इनके कैमरे में साप साप कैचर हो जाता है कैर यह दिखने में तो एक ही मानों जैसा ही दिखाय देता है जो बरफिली जगाओं पे रहते है फिलाहाल चलिए बढ़ते हैं अपनी चौथी वीडियो के ओर इस वीडियो को किसी फैमली दोरा किसी जंगल में कैम्पिक के दोरान रिकॉर्ड किया गया है जिसमें वीडियो दावा कर दी है कि जंगल के पास मौझूद किसी नदी के किनारे एक वेरू जैसे दिखने वाले के रिचर को देखा गया है हाला कि वीडियो के ओरनर बताते है कि वीडियो रिकॉर्ड के दोरान उन्होंने इस क्रेचर के उपर द्यान ने दिया था लेकिन जब वे इस वीडियो को चेक करते है तब उन्हें यह क्रेचर यहां पे जाता हुआ दिखाय देता है जो एक वेरूर हो सकता है फिलाल अगर मेरे अंसार देखा जाए तो यह कोई पिक फूट भी हो सकता है जो इस नदी के किनारे यहां पे चाहता हुआ दिखाई देता है कैर आप से भी क्या लगता है इस वीडियो के बारे में हमें अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में ज़रू बताएगा तो चली बढ़ते हैं अपनी पांच में वीडियो के ओर वीडियो को किसी बर्फिली जगह पे रिकोर्ड किया गया है जिसमें वहां पे घुमने के कुछ दोस्तों का दावा है कि उन्होंने बर्फ में एक असली पिक फूट को जाता हुआ देखा साथी उसकी वीडियो भी रिकोर्ड कर ली वीडियो के क्वाल्टी थोड़ी कराब है लेकिन आप यहां पर इस बिक फूट को जाता हुआ देख सकते है जो इनके अंजार इनसे कुछ दूरी पर ही दिखा देता है कैर वीडियो के ओनर बताते है कि इसके बाद यह लोग यहां से वापस अपनी केम की ओर चले जाते है कैर आज के लिए बस इतना ही चले ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए बाए टेक यार